तो कैसे हो काटून और एनिमी के फैंस बच्चे बड़ों को मेरा प्रणाम स्वागत है मेरी चैनल टून्स डिटेक्टिव में दोस्तो मैं आज आपको इस वीडियो में डिजनी के कुछ सबसे प्यारे काटून केरेक्टर्स के बारे में बताऊंगा जो हमारी टाइम के बच्चों को सबसे ज़्यादा पसंदिदा थे लेकिन वीडियो को सुरू करने से पहले जो लोग हमारी चैनल पे नए है वो लोग हमारी चैनल को सबस्क्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबा दीजेगा क्योंकि आपको सभी काड़ोन और कीट्स जैनिमे के बारे में ऐसी ही इंडरेस्टिंग बाते हमारी चैनल पे जानने को मिलेंगी तो ज्यादा बाते ना करते हुए अब सुरू करते हैं वीडियो तो नमबर फाइव पे आता है वाली दोस्तो हमने इस केरेक्टर को 2009 में आई हुवी मूवी वाली में देखा था इस केरेक्टर को दोस्तो बच्चों ने बहुत ही ज़्यादा पसंद किया था भले ही ये केरेक्टर एक मसीनी किरदार में हमें दिखाया गया हो लेकिन इसके जो इमोसंस थे और इसका जो क्यूटनेस बरा लुक था वो बच्चों के दिल को चूग गया था इस ताइम के बच्चों को मैं यही रेकोमेट करूंगा कि ये मूवी एक बार तो उन्हें देखनी ही चाहिए तो जो कैरेक्टर नमबर फोर पे आता है वो है फिवैल जो American टेल कारटून का कैरेक्टर है दोस्तो मैंने इस कार्टून को अभी तक कोई इंडियन कारटून चैनल पे नहीं देखा है और इसका सभी एपिसोड है वो सभी इंगलिश में ही आपको देखने को मिलेंगे एक भी एपिसोड ऐसा नहीं होगा कि जो आपको हिंदी में देखने को मिलेगा तो सायद ऐसा हो सकता है कि ये काटून इंडिया में रिलीज ही ना हुआ हो या फिर ये हो सकता है कि ये 19 के टा बोटा सा रैट है और अगर इस काटून को अगर ज्यादातार इंडिया में बच्चों ने देखा होता तो यह सबका फिवरेट केरेक्टर रहा होता दोस्तों अगर जिन जिन बच्चों को इंग्लिस में काटून देखना पसंद है या फिर इंग्लिस काटून समझ में आता है वो बच्चे इस काटून को जरूर देखे यूटूब में सर्च करके आपको इसे देखने में बहुत मजा हैगा दोस्तो और आपको ये बहुत पसंद आएगा दोस्तो ये काटून और जो अगला नंबर 3 पे आता है उस काटून केरेक्टर का नाम है रोजर रैबिट दोस्तो ये काटून केरेक्टर रोजर रैबिट काटून सीरीज का है और इस काटून की एक मूवी भी बनी थी इस cartoon character की खास बात करतो इसके expression अगर कोई भी बच्चा इस cartoon character को हसते हुए देख ले तो उस बच्चे के मुँपर एक प्यारे सी मुस्कान ला देता था जो दूसरे नंबर पर आता है उस character का नाम है थंपर दोस्तो हम सभी ने इस खरगोश जैसे दिखने वाले इस character को 1990 में आई हुई movie बंबी में देखा था इस movie में जो हमारा थंपर नाम का character है ये हर बार बंबी नाम के एक हिरन को बर्फ पे चलना सिखाता है इस movie का ये जो थंपर नाम का character है वाके ये बच्चों को बहुत पसंद आया था और जिस जिसने भी ये movies देखी थी उन सभी को ये character बहुत ही ज्यादा पसंद आया था जो नंबर वन पे आता है उस character का नाम है Pooh Bear हम सभी दोस्तों ने बच्पन में इस character को Winnie the Pooh में देखा था जो बहुत ही अच्छा cartoon show था इस cartoon show में अकेला ऐसा Pooh ही नहीं सभी cartoon characters बहुत प्यारे थे लेकिन बच्चों का जिसने दिल जीता वो है Pooh Bear हाँ दोस्तों Pooh Bear बच्चों के बीट में बहुत ही ज्यादा famous हुआ और आज भी बहुत ही ज्यादा famous है और बच्चों का सबसे ज्यादा पसंद दिदा cartoon character है तो अब बहुत हुआ दोस्तों अब वीडियो को खत्म करते हैं आशा करता हूँ आपको वीडियो देखे मज़ा होगा तो बाई बाई दोस्तों See you later